Hello guys, I hope आप सब अच्छे होंगे और अपनी अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे होंगे। तो वही एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Schengen Visa से रिलेटेड। तो जैसा कि आप जानते ही हैं, Schengen Visa सबसे इजी एक्सेसिबल वीज़ा होता है यूके से, बट उस वीज़ा में भी बहुत सारे लोगों को Rejection फेस करनी पड़ती है। वो आपके ही कुछ मिस्टेक्स होते हैं उनकी वजह से आपको फेस करनी पड़ती है, या आपको कंट्री स्पेसिफिक सेलेक्ट करनी नहीं आती। आज मैं आपको टेन कंट्रीज के बारे में बताऊंगा जो टॉप टेन में है Rejection रेट में। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please subscribe this channel, because मैं इस चैनल पे इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहता हूं। तो मैं आपको एक डाटा की हेल्प से ये सब कुछ सिनेरियो समझाने की कोशिश करूंगा। मैं आपको 2023 का डाटा दिखाता हूँ। टॉप टेन कंट्रीज हैं जो जिन्होंने सबसे ज़्यादा वीज़ा रिजेक्ट करे हैं, हम उनके बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो भाई यूरोपियन यूनियन के अकॉर्डिंग तो 2023 में 1.6 मिलियन एप्लीकेशंस रिजेक्ट हुई हैं जो Schengen Visa के लिए उनके पास आई थी उसमें से। तो उसमें सबसे पहले जो टॉप टेन कंट्रीज हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे जो है वो है फ्रांस। तो आप अपनी स्क्रीन के साइड में देख सकते हैं, फ्रांस ने four lakh thirty six thousand eight hundred ninety three application reject की है, जो मैक्सिमम Rejection रेट है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट का। यार मुझे ना बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे भी, जैसे मैं यहाँ से स्टूडेंट्स की फाइल अप्लाई करता हूँ तो वो मुझे बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करते हैं कि आप फ्रांस का ही अप्लाई कीजिए हमारा। तो भाई मैं उनको हमेशा बोलता हूँ कंट्री ऐसी लेके चलो जो आपको ईजिली वीज़ा दे दे, क्योंकि जो Schengen Visa होता है वो आपको 27 कंट्रीज में, अब तो 28 हो गई है क्योंकि उन्होंने एक और ऐड कर लिया है, तो भाई वो आपको हर जगह अलाउड करते हैं घूमने के लिए। आपको जैसे अगर आपने किसी कंट्री का वीज़ा लिया है तो आप पहले उसमें जाइए और उसके बाद आप किसी भी कंट्री में विजिट करके आइए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसलिए आप ट्राई कीजिए आप इजी कंट्री पे जाएं, ना कि हार्ड कंट्री पे। अगर आप हार्ड कंट्री का किसी का अप्लाई करेंगे आपको Rejection आ जाएगी तो बहुत सारे पैसे वेस्ट हो जाते हैं, क्योंकि आपकी वीएफएस फीस होगी वो नॉन रिफंडेबल होती है। आप जो टिकट करोगे उसमें भी पैसे जाते हैं, आपकी होटल बुकिंग हो गई, आपका जो जाने आने का ट्रैवल का कॉस्ट होगा, ठीक है, आपका जो जैसे हर कोई यहाँ पे काम कर रहा है, आप जिस दिन जाओगे उसके दिन का आपको छुट्टी भी लेनी पड़ेगी तो उसके भी पैसे जाएंगे। इसलिए आप बहुत ही प्रिसाइज मैनर से कीजिए ये काम। तो भाई चलिए नेक्स्ट कंट्री की बात करते हैं। जो सेकंड नंबर पे कंट्री है वो है Rejection रेट में स्पेन। स्पेन भी बहुत ज़्यादा वीज़ा रिजेक्ट करती है। तो भाई two lakh fifty one thousand files two thousand twenty three में इन्होंने रिजेक्ट की थी, जो Rejection रेट फिफ्टीन परसेंट है। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। थर्ड नंबर पे आती है जर्मनी।
जर्मनी का भी वीज़ा जो देने का सिस्टम है भाई वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। जर्मनी इतना ईजिली हर किसी को वीज़ा नहीं देता, क्योंकि मैं जो भी यूजुअली केसेस देखता हूँ वो मैक्सिमम मेरे पास इन्हीं तीन कंट्रीज़ के आते हैं जो रिजेक्शन केस आते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने आप से अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, अगर वो कुछ भी छोटी सी मिस्टेक कर देते हैं तो ये कंट्रीज अलाउड नहीं करती उनको। जैसे जर्मनी हो गया, अगर आपने छोटी सी भी कोई मिस्टेक कर रखी है, आपके जो आप जैसे टीएलएस वगैरह पे जा फॉर्म लेके जाते हो अपना भर के, तो आपको ऑन द स्पॉट भी वो रिजेक्ट कर देते हैं, और अगर ऑन द स्पॉट नहीं करेंगे आपकी फाइल प्रोसेस होएगी तो उसमें आपको रिजेक्शन मिल जाती है। इसलिए बहुत ही केयरफुली आप जब भी कंट्री सेलेक्ट करें तो केयरफुली कीजिए। तो नेक्स्ट कंट्री है भाई इटली। आप इटली का देख सकते हैं साइड में one lakh thirty three thousand application reject करी है इन्होंने। तो आ, यार ऑलमोस्ट वन लाख प्लस है हर किसी का। आप देख सकते हैं नीदरलैंड वन लाख फोर्टीन थाउजेंड। तो इनका जो ईयर ऑन ईयर इंक्रीज देख रहे हैं आप सिक्सटी वन पॉइंट नाइन परसेंट, बहुत ज़्यादा है भाई। तो आप इसलिए ही मैं बोलता हूँ बहुत ध्यान से अपने जब आप कंट्री सेलेक्ट करते हैं तो ध्यान से कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप पहले ऑनलाइन चेक कर लीजिए कि आपको कैसे स्टेप बाय स्टेप काम करना है। अगर आपको किसी भी स्टेप से रिलेटेड हेल्प चाहिए होती है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मुझे almost two and half year हो गए हैं इसी फील्ड में काम करते हुए। मैं लोगों के Schengen Visa भी अप्लाई करता हूँ, असाइनमेंट से रिलेटेड हेल्प भी करता हूँ। तो अगर आपको भी कोई हेल्प चाहिए तो आप नीचे Dm कर सकते हैं मेरे Instagram में, मैं आपको वहाँ से कॉन्टैक्ट कर लूँगा। तो भाई नेक्स्ट कंट्री की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कंट्री है ग्रीस। ग्रीस का भी बहुत नाइन्टी वन थाउजेंड है, बट यार ग्रीस बहुत ही लीनियंट है। अगर आप खुद गलती करते हैं तो आपको वीज़ा रिजेक्शन फेस करने को मिलेगा ही मिलेगा, बट अगर आप सही से फाइलिंग करते हैं तो, क्योंकि मैंने आज तक ग्रीस की कोई रिजेक्शन नहीं ली है, जितनी भी मैंने फाइल्स की हैं मुझे ग्रीस का हर किसी का वीज़ा आया है। आगे आप देख सकते हैं स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में सिक्सटी फोर थाउजेंड फाइल रिजेक्ट हुई है। तो भाई स्विट्जरलैंड में भी अच्छी खासी फाइल रिजेक्ट होती हैं, उनको प्रॉपर आपको डॉक्यूमेंटेशन वगैरह दिखाना पड़ता है। तो स्विट्जरलैंड का थोड़ा हार्ड रहता है, वो जर्मनी के जैसे ही है, बहुत क्रिटिकल चेकिंग होती है फाइल्स की वहाँ पे। तो उसके बाद देख सकते हैं आप स्वीडन, स्वीडन के बाद बेल्जियम, और बेल्जियम के बाद पोर्चुगल। पोर्चुगल की भाई सबसे कम रिजेक्शन है थर्टी थ्री थाउजेंड। तो भाई मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना था, क्योंकि जब भी आप Schengen Visa अप्लाई करते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं वो मतलब सबसे पहले या तो फ्रांस या स्पेन या जर्मनी, इन्हीं तीन कंट्रीज को ट्राई करने की वो करते हैं कि हमें इन्हीं कंट्री का वीज़ा मिले, क्योंकि हर किसी का एक मेन मोटिव होता है कि ये थ्री टू सिक्स मंथ का वीज़ा देते हैं तो हम इन्हीं कंट्री में क्यों ना ट्राई करें पहले। भाई ठीक है, थ्री टू सिक्स मंथ का वीज़ा ये कंट्रीज देती हैं, बट ये उतनी ही हार्ड भी हैं। अगर आपने छोटी सी भी गलती करी तो आपको डेफिनेटली Rejection आएगा। इससे अच्छा है आप किसी इजी कंट्री का करें, वहां आपको अगर टू वीक से लेकर थ्री मंथ तक का वीज़ा तो आराम से हर एक कंट्री देती है। अगर आपको एक बार में टू वीक का वीज़ा भी मिल गया तो आप एक बार में ही तीन चार कंट्री जाके आ सकते हैं। मेन होता है पासपोर्ट की वैल्यू बनाना। अगर आप एक बार किसी भी कंट्री में ट्रैवल करके आ जाते हैं तो नेक्स्ट टाइम आप जब अप्लाई करोगे आपके एप्लीकेशन एक्सेप्ट करने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए आप हमेशा ट्राई कीजिए पहले इजी कंट्री पे जाइए। और मैं आपको मेन Rejection के रीज़न बता देता हूँ क्या होते हैं। आप या तो डम्मी टिकट यूज़ करते हैं या आप होटल बुकिंग करते हैं बट अपने कार्ड में पैसे नहीं रखते, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा Rejection आते हैं जो मैं देखता हूँ। और थर्ड है आपका जो फॉर्म होता है, जो एप्लीकेशन फॉर्म होता है वो प्रॉपर फिलअप नहीं होता है। आपको प्रॉपर डेट मेंशन करनी पड़ती है, प्रॉपर होटल का नाम, प्रॉपर आपकी हर चीज़, तब आपको वीज़ा आता है। तो अगर आपको इसमें से किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। And thanks for watching this video, share and subscribe my channel please.